हम जब गहरी नींद में सोते हैं तो हमें कई तरह के सपने दिखाई देते हैं। सपने में हम कोई ना कोई नई बात जरूर देखते हैं। जानकारों की बातों पर भरोसा करें तो सपनों में कुछ ऐसी समानताएं होती हैं जो व्यक्ति के व्यक्तिगत या सामाजिक जीवन से काफ़ी मेल खाती हैं। आज हम आपको सपनों में दिखने वाले कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताएंगे जिन्हें देखना काफ़ी अशुभ होता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं करण उपाध्याय और आप देख रहे हैं सोशल पंचायत। आगे बढ़ने से पहले उम्मीद करता हूं कि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया होगा। अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें और बगल में बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। रात को अशुभ सपने क्यों आते हैं? सपने में खुद को यात्रा करते हुए देखना काफ़ी अशुभ होता है। जब कभी आप खुद को सपने में यात्रा करते हुए देखते हैं, उसके अगले दिन आपको यात्रा नहीं करनी चाहिए क्योंकि यह सबसे अशुभ सपने होते हैं। यदि आपको भी सपनों में कौवा नजर आता है तो यह काफ़ी अशुभ होता है। सपने में कौवा दिखना किसी अशुभ घटना की ओर संकेत करता है। सपने में मुंडन करवाते हुए देखना अशुभ होता है। यह सपना परिवार में किसी की मृत्यु का संकेत देता है। सपनों में यदि आप खुद को गधे की सवारी करते हुए देखते हैं तो यह मृत्यु का सूचक माना जाता है। इस सपने का मतलब है कि आपका बुरा समय शुरू हो चुका है। सपने में सफ़ेद कपड़ा देखना वियोग का संकेत माना जाता है। ऐसे सपने देखने के बाद आपको काफ़ी सचेत रहने की आवश्यकता है। सपने में सूर्यास्त यानी कि डूबता हुआ सूरज को देखना शुभ नहीं माना जाता है। मान्यता यह भी है कि ये सपने आपके जीवन में किसी अशुभ घटना का संकेत हो सकते हैं। सपने में समुद्र देखना भी अशुभ स्वप्न माना जाता है। यदि आपको सपने में समुद्र दिखाई दे तो अपनी वाणी पर नियंत्रण रखने का प्रयास करना चाहिए। महामृत्युंजय का पाठ करें, ब्राह्मणों को दान करें, तिल से हवन करें, तुलसी की पूजा करें, सूर्य को जल चढ़ाएं। ऐसा करके आप पूरे सपने के अशुभ प्रभाव से बच सकते हैं। सपने आना सिर्फ हमारे दिमाग की एक काल्पनिक सोच है जो हमें नींद के दौरान दिमाग के जरिए दिखाई देती है। आपको यह जानकर शायद हैरानी होगी कि आपको ज़्यादातर सपनों में वही दिखाई देता है जो असल लाइफ में आपके आसपास हो रहा है। जैसे यदि आप कोई डरावनी मूवी देखते हैं तो ऐसा हो सकता है कि आपको डरावने सपने आए। जैसे कि यदि आपने कोई सुपर हीरो मूवी देखी हो तो हो सकता है आपको उसी मूवी के जैसे सपने आए।
ऐसा भी हो सकता है कि इस सपने में आप अपने आप को सुपर हीरो माने। सपने आने का पिछले जन्म या फिर अगले जन्म से शायद कोई लेना देना नहीं होता है। अगर हम विज्ञान की राह पे चलें तो सपने आना सिर्फ आसपास की घटना का दिमाग द्वारा बनाया गया एक मायाजाल सा होता है। लेकिन अलग अलग चीज़ों के सपने आने का अलग अलग मतलब भी बताया गया है। सपने आने का मुख्य कारण है नींद। यदि नींद ही नहीं होगी तो सपने भी नहीं आएंगे। सपने हमारी सोच ही होती है जो हमारा दिमाग सोते वक्त सपनों के रूप में देखता है। सपनों का मनुष्य जीवन पर क्या असर पड़ता है? यह मनुष्य की सोच पर निर्भर करता है कि यदि वह अपने सपनों को सच मानकर चलता है तो उस पर काफ़ी असर पड़ सकता है। आमतौर पर हमें अपने सपनों को अनदेखा कर देना चाहिए। असल जीवन में और सपनों में बहुत अंतर होता है। यदि आपको कुछ करना है तो सपनों से बाहर निकलिए, जीवन में मेहनत करिए। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने दोस्तों और फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।